हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल STUDY ROOF EDUCATION में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के बारे में जानेंगे कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम क्या है, इनमें कौन सी उंगली किसे प्रदर्शित करती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार सबसे पहले आपको बाएं हाथ का अंगूठा, तर्जनी और मध्यमा को इस प्रकार फैलाना है कि वे एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। इस उंगली को मध्यमा कहा जाता है और इस उंगली को तर्जनी कहा जाता है। इन तीनों उंगलियों को आपको इस प्रकार फैलाना है कि वे एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। इसमें तर्जनी क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करती है, जबकि मध्यमा विद्युत धारा की दिशा को प्रदर्शित करती है और वहीं अंगूठा चालक पर लगने वाली बल की दिशा को प्रदर्शित करती है। तो इस प्रकार आप तर्जनी, मध्यमा और अंगूठा के माध्यम से क्षेत्र की दिशा, विद्युत धारा की दिशा और चालक पर लगने वाली बल की दिशा को ज्ञात कर सकते हो।